हलो एंड वेलकम फ्रेंट्स आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं किया दुनिया में कोई दो सूरे वाला ग्रह अस्तित्व में हैं तो जी हाँ है नासा की कैपलर दूरबीन ने इस ग्रह को खोजा है प्रत्वी से इसकी दूरी 200 प्रकाश वर्ष दूर है यहाँ पहला मौका है जब दो सूरे वाला कोई ग्रह अस्तित्व में आया है यहाँ नई शिर्णी के खगोलिय मंदल की खोज है जो हमारे काम आ सकती है हमारी आकाश गंगा की जादतर तारे बाइनरी सिस्टम में हैं दो सूरे होने का अर्थ है दिन खत्म होने पर कैपलर 16B में दो बार सूरे आस्तर होता है कैपलर 16B के पास मौजूदा सूरज हमारे सूरज का 69 फीजदी जबकि छोटा सूरे 20 फीजदी है इसी वज़य से ग्रह का तापमान माइनस तहतर से माइनस 101 डिक्री सेल्सिस के बीच है इतनी थंड में वहां इंसान के जीवन होने की संभावना काफी कम है ग्रह चत्तानों और गैसों से भरा हुआ है कैपलर 16B 239 दिन में अपनी दोनों सूर्य की परिक्रमा पूरी करता है तो यह थी कुछ इंपोर्टेंट डीटेल कैपलर 16B के लिए और भी ऐसी जीके के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आकेन पे ज़रू प्लिक कीजिए ज इसे नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलें